आज है 20 अप्रैल और आज की जो डेट थी वो bitcoin हाल्विंग की डेट थी और फाइनली आज अर्ली मॉर्निंग bitcoin की हाल्विंग कंप्लीट हो गई। bitcoin की ये फोर्थ हाल्विंग थी, इससे पहले तीन हाल्विंग हो चुकी हैं और बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहा है हिस्ट्री हाल्विंग के ऊपर। हाल्विंग के बाद की हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग रही है। क्यों? क्योंकि bitcoin ने नई ऊंचाइयों को छुआ है, नई हाइट्स को छुआ है। हालांकि इस हाल्विंग से पहले bitcoin ने नया ऑल टाइम हाई लगा दिया था, लेकिन अभी तो कहते हैं ना कि नया ऑल टाइम हाई छोटा सा एक हिट करके वापस नीचे आए हुए हैं। और अगर मैं करंट लेवल्स की बात करूं तो 64,000 डॉलर पे bitcoin चल रहा है, 62 तक के लो लगाए थे जब हाल्विंग हो गई है ना। तो मेंटेन कर रखा है, ना ही ज़्यादा कोई वॉलेटिलिटी है, ना पंप है ना डंप है, खुद को एक ही रेंज में मेंटेन कर रखा है। लेकिन उम्मीद है गेम हो सकता है अभी भी लिक्विडेशंस का। और bitcoin की हाल्विंग कंप्लीट हो चुकी है और आज हाल्विंग डे है। आप सभी को हैप्पी हाल्विंग डे। पूरी crypto कम्युनिटी यहाँ पे सेलिब्रेट कर रही है हाल्विंग वाला दिन, क्योंकि अब जो है एक फोर्थ हाल्विंग भी bitcoin की हो चुकी है। और अब आगे क्या हो सकता है bitcoin के प्राइस में crypto market के अंदर, जो होने वाला है आगे वो आप थोड़ा कान खोल के सुनिएगा। क्यों? क्योंकि बड़ा इंटरेस्टिंग रोड मैप, बड़ा इंटरेस्टिंग आगे का टाइम है। थ्री से सिक्स मंथ की अगर हम बात कर लें, या पूरा 2024 जितना बचा है, अप्रैल चल रहा है, अप्रैल का लास्ट वीक आ रहा है, अप्रैल एंड हो रहा है, उसके बाद भी आठ महीने बचे हैं इस साल के। तो अगले आठ महीने कैसे रहेंगे इस साल के और 2025 तक क्या कुछ हो सकता है वो बात करेंगे। तो सबसे पहले अप्रैल जब से स्टार्ट हुआ है, पहले तीन हफ्ते bitcoin ने रेड में क्लोजिंग दी है, है ना। गिरते गिरते हम बहत्तर हज़ार से वापस 59 तक आए और अभी चौंसठ पे चल रहे हैं। तो तीन हफ्तों की अगर मैं बात करूं, first three weeks of April month वो रेड में गए हैं और ये भी रेड में जाने वाला है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हो सकता है 62 पे क्लोजिंग दे दे, 61 पे दे दे, लेकिन जो आखिरी वीक आने वाला है, आखिरी में हमेशा गेम होते हैं। आखिरी वीक क्या होगा, bitcoin की मंथली क्लोजिंग लेके आएगा। तो उम्मीद है जो आखिरी वीक है वो हमको पैंसठ से सत्तर हज़ार के बीच में पहुंचा सकता है। हो सकता है bitcoin पैंसठ से सत्तर के बीच में क्लोजिंग दे दे इस महीने की। लेकिन अब जो कुछ होगा मई मंथ की हम बात करेंगे, पैंसठ से सत्तर के एक्सपेक्टेशन है और हाल्विंग हो चुकी है, फाइनली हाल्विंग हो चुकी है। जब जब हाल्विंग हुई है bitcoin बारह डॉलर से एक हज़ार डॉलर तक गया पहली हाल्विंग पे, दूसरी हाल्विंग पे छह सौ डॉलर से दस हज़ार क्रॉस किया, दस से बीस हज़ार डॉलर लेवल गए, ठीक है। और थर्ड हाल्विंग में वही bitcoin सत्तर हज़ार डॉलर तक पहुंच गया। मतलब इतना ज़्यादा चेंज आया प्राइस के अंदर।
तो अब वही bitcoin आज हाल्विंग का दिन है तो चौंसठ हज़ार पे मेंटेन है, ठीक है। और उम्मीद है जब जब हाल्विंग हुई है प्राइस बढ़े हैं और अच्छे खासे। अब जिस तरह से bitcoin का अभी जो करंट प्राइस है ना, उसको अगर हम मद्देनज़र रखें, उसको हम थोड़ा अगर ध्यान में रखें, तो ये हाल्विंग क्या कर सकती है, अगले सात से आठ महीने के अंदर bitcoin को एक लाख से लेके एक लाख पचास हज़ार डॉलर क्रॉस करा सकती है। अगर हम एक लाख पचास हज़ार डॉलर पे इस साल नहीं पहुंचते, एक लाख तो क्रॉस कर ही लेंगे, नहीं पहुंचते तो अगला साल होगा पीक वाला साल। पीक मतलब जब हाईएस्ट ऊंचाई को छुएगा bitcoin, चाहे वो डेढ़ लाख डॉलर की हो, चाहे दो लाख डॉलर की हो, चाहे तीन लाख डॉलर की हो। मतलब अब थ्री टू सिक्स मंथ जब जब हाल्विंग हुई है उसके तीन से छः महीने के बाद bitcoin ने नई ऊंचाइयां छुई हैं। तो अभी तो 2024 के ही आठ महीने बाकी हैं, तो अभी तो 2024 को ही फेस करेंगे, बात बाद में करेंगे 2025 की, वो भी पीक वाला, वो भी इंटरेस्टिंग ईयर रहेगा। लेकिन इस साल अब, अब अगले फोर टू एट मंथ हैं तो ठीक है, अब अगले चार से आठ महीने के अंदर, थ्री से सिक्स मंथ के अंदर bitcoin हमको डेढ़ लाख डॉलर तक के लेवल दिखा सकता है। अभी देखो बहुत अच्छे खासे महीने पड़े हैं, तो बीच के जो महीने हैं ना इस साल के, वो थोड़ा एक ही रेंज में निकल सकते हैं, है ना, जैसे पिछली बार निकले थे, और फिर से अक्टूबर नवंबर दिसंबर में गेम हो सकता है। वो निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, मई मंथ ऑलरेडी हमेशा ही थोड़ा डगमगाता हुआ महीना रहा है, तो हो सकता है मई मंथ में भी कोई नया हाई हम ना देखें, देख लेंगे तो वापस नीचे आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले डिपेंड करता है अप्रैल मंथ की क्लोजिंग कहाँ मिलती है। तो जो जो सिनेरियोज चार्ट पे दिखेंगे, जो जो चार्ट्स की लकीरें बनती जाएंगी, उसके बेस पे हम बात करते जाएंगे। तो बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग अब टाइम आने वाला है अगले। अगर आप होल्ड कर रहे हैं तो होल्डर्स को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि रिजल्ट bitcoin हाल्विंग का पॉजिटिव और बहुत बड़ा होने वाला है अगले कुछ महीनों में। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, और bitcoin की फोर्थ हाल्विंग हो चुकी है। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक है, ज्वाइन नहीं किया तो कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।